Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. Uttar Pradesh लोक सेवा आयोग से आपकी अपर निज सचिव यानी कि एडिशनल प्राइवेट सेक्रेटरी aps 2023 की जो वैकेंसी है वो बहुत लंबे समय के इंतज़ार के बाद आखिरकार आ ही गई। और इसमें जो बच्चे इंतज़ार कर रहे थे तो निश्चित तौर पर वो लोग अब कड़ी मेहनत के साथ लग गए होंगे इस एग्ज़ाम की तैयारी में, क्योंकि इस बार जो है सिलेबस वगैरह भी चेंज कर दिया गया है। तो आप लोगों के लिए रिटन तो इस बार नहीं है, तो जिन बच्चों को रिटन में जो दिक्कत वगैरह होती थी तो उनके लिए ये अच्छी चीज़ है कि चलिए सारी चीज़ें अब ऑप्शनल बेस्ड रहने वाली हैं और ऑब्जेक्टिव टाइप आपका जो पेपर है, एग्ज़ाम है, वो होगा। तो आपने सिलेबस पहले भी देख लिया होगा, सिलेबस संबंधित सारी चीज़ें आपको पिछली जो वीडियो है उनमें बता दी थी, तो सिलेबस के अकॉर्डिंग आप लोग लगे होंगे तैयारी में। लेकिन एक जो प्रश्न है वो बना हुआ है, क्योंकि UPPSC ने जो अपना कैलेंडर जारी किया था वो एक आरक्षित कैलेंडर था, यानी कि उसमें जो आरक्षित डेटें थी वो तो दी हुई थी और बाकी जो आगे एग्ज़ाम कराने हैं वो सारी डेट नहीं दी थी, उनमें कोई भी डेट फिक्स नहीं थी। तो अब जो ये भर्ती आ रही है, चाहे ये, ये aps वाली भर्ती हो या आगे लोक सेवा आयोग से जो ro aro की भर्ती आनी है वो हो, तो इनकी तिथियां अभी घोषित नहीं की गई हैं। लेकिन जो अभी जानकारी निकल कर सामने आ रही है कि आखिर जो aps 2023 का एग्ज़ाम है वो कब तक होगा, तो जो सूचना मिली है उसके अकॉर्डिंग ये है कि आपकी जो aps 2023 वाली ये वैकेंसी है इसका एग्ज़ाम जो है वो जनवरी के समथिंग जा सकता है, क्योंकि अभी जो है 19 तारीख तक तो इसके फॉर्म ही फिल होंगे, 19 अक्टूबर तक। फिर कह सकते हैं कि डेढ़ से दो महीने का जो समय है वो आपको इसमें जो मिल सकता है। तो अक्टूबर तो पूरा ऐसे ही निकल जाएगा और उसके बाद नवंबर और दिसंबर, तो जनवरी के समथिंग आपका जो एग्ज़ाम है वो हो सकता है। तो अभी आपके पास सितंबर चल रहा है, अक्टूबर पूरा है, तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर, तो कह सकते हैं कि 3 महीने पूरे पूरे हैं आपके पास। तो आप लोग इसमें अच्छे तरीके से, बिल्कुल धांसू तरीके से जो तैयारी है वो उसकी करते रहिए कि इस बार जो सिलेक्शन है वो हो ही जाए। तो जो एग्ज़ाम डेट है, Expected Exam Date, डेट है, वो आपको बता दिए कि जनवरी के समथिंग आपका इसका जो एग्ज़ाम है वो हो सकता है। और कुछ ही दिन में आपको इसका, इसके लिए इससे संबंधित जो नोटिस है वो भी देखने को मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लगातार आपको मिलती रहें। Thank you.